नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Rabindra Nath Tagore की जयंती आज। बैंक डकैती रोकने के लिए हर जिले में सुरक्षा audit. Manipur हिंसा में फंसे 120 से अधिक स्टूडेंट्स लौटे Patna. South actor Bellamkonda ने बिहार आने पर कहा ये। IPL 2023 के बीच एमआई के तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर हुए बाहर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Rabindra Nath Tagore की जयंती आज। आज Rabindra Nath Tagore की एक जयंती है। ऐसे में आज Patna के रविंद्र भवन में उनके जयंती को लेकर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जो कि 20 तक आयोजित होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज से शुरू होने वाला यह कार्यक्रम शाम साढ़े छह बजे से शुरू होगा, जिसमें देश भर से कलाकार शामिल होने वाले हैं। इस दौरान कार्यक्रम में नृत्य, नाटक, गीत और कविता पाठ या कहानियां भी प्रस्तुत किए जाएंगे। मालूम हो कि पिछले दो सालों से कोरोना महामारी के कारण इस कार्यक्रम का आयोजन नहीं हो पा रहा था, लेकिन इस साल इस कार्यक्रम का आयोजन बड़े स्तर पर किया जा रहा है। अगर आप भी इस कार्यक्रम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराना चाहते हैं तो बता दें कि इस कार्यक्रम में निःशुल्क प्रवेश है। जातीय गणना की सुनवाई करने वाली याचिका को High Court ने किया खारिज। बिहार में हो रहे जातीय गणना पर Patna higcourt के द्वारा अंतरिम रोक लगाने के बाद 3 जुलाई को सुनवाई की अगली तारीख तय की गई थी, जिसके बाद बिहार सरकार की ओर से बीते शुक्रवार को जातीय गणना पर जल्दी सुनवाई करने के लिए Patna higcourt में इंटरलोकेटरी एप्लीकेशन दिया गया था, जिसे High Court के द्वारा स्वीकार करते हुए जातीय गणना की सुनवाई की तारीख को बदलकर 3 जुलाई के बदले 9 मई कर दी गई थी, जिसके बाद आज इस मामले को लेकर मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली खंडपीठ के द्वारा सुनवाई करते हुए बिहार सरकार की याचिका को खारिज कर दिया गया है। यानी कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई पहले निर्धारित की गई तिथि यानी कि 3 जुलाई को की जाएगी। बैंक डकैती रोकने के लिए हर जिले में सुरक्षा audit. राज्य में बैंक डकैती की बढ़ती घटना को देखते हुए बीते दिन सोमवार को एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा बताया गया कि राज्य के हर जिले के एसएसपी और एसपी को अपने क्षेत्र के तहत बैंकों के और वित्तीय संस्थानों की सुरक्षा का audit करने का निर्देश दिया गया है, जिसके तहत वे बैंकों में जाएंगे और वहां सुरक्षा के लिहाज से लगे उपकरण की जांच करेंगे कि उपकरण सही से काम कर रहे हैं या नहीं, बैंक में Security गार्ड है या नहीं, और अगर है तो क्या वह गार्ड एक्टिव और अलर्ट है, उनके पास जो हथियार मौजूद है उसकी स्थिति कैसी है। इसके साथ ही राज्य में बढ़ रहे स्नैचिंग के वारदातों पर नकेल कसा जा सके, इसके लिए एक स्पेशल मोबाइल रिकवरी टीम का गठन किया गया है, जो लोगों के स्नैच किए गए मोबाइल बरामद कर रहे हैं। Maharana Pratap की जयंती पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने प्रतिमा पर किया माल्यार्पण। आज देश भर में महान सूरवीर Maharana Pratap की जयंती मनाई जा रही है। ऐसे में आज बिहार की राजधानी Patna के फ्रेजर रोड में रेडियो स्टेशन के पूरब पश्चिम कोने पर स्थित Maharana Pratap की प्रतिमा स्थल परिसर में राजकीय जयंती समारोह का आयोजन किया गया था, जिसमें राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा Maharana Pratap जी के प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया गया और भावभीनी श्रद्धांजलि दी गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस अवसर पर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव समेत वित्त, वाणिज्य कर और संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी, खाद्य और उपभोक्ता संरक्षण मंत्री लेसी सिंह, सूचना प्रावैधिकी मंत्री इसराइल मंसूरी, बिहार विधानसभा के उपाध्यक्ष महेश्वर हजारी, विधान पार्षद संजय सिंह, विधान विधान पार्षद कुमुद वर्मा भी उपस्थित रहे और श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस दौरान सूचना और जनसंपर्क विभाग के द्वारा आरती, पूजन, भजन, कीर्तन, बिहार गीत और देशभक्ति गीतों का गायन किया गया। बिहार राज्य महिला आयोग में 3270 आवेदन लंबित। बिहार राज्य महिला आयोग को भंग हुए दो साल सात महीने हो चुके हैं, लेकिन अब तक सदस्यों और अध्यक्षों की नियुक्ति नहीं हो पाई है। इससे न तो पीड़िताओं के आवेदन लिए जा रहे हैं और न ही उनकी सुनवाई हो पा रही है। बता दें कि ऐसी स्थिति में अब तक 3270 आवेदन बिहार राज्य महिला आयोग में लंबित है और फिलहाल केवल इन आवेदनों के रजिस्टर को मेंटेन किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष 2020 में आयोग में कुल तीन हजार तिरपन आवेदन आए थे, लेकिन आयोग के भंग होने के बाद 1415 आवेदनों पर कार्रवाई नहीं की जा सकी थी। इसके बाद वर्ष 2021 में पोस्ट के जरिए 2544 नए आवेदन आए और फिर वर्ष 2022 में दिसंबर तक 2590 नए आवेदन आए। वहीं इस साल यानी कि वर्ष 2023 में अब तक 650 आवेदन आ चुके हैं। ऐसे में कुल 3270 आवेदन अब तक लंबित हैं। Manipur हिंसा में फंसे 120 से अधिक स्टूडेंट्स लौटे Patna. आज यानी कि मंगलवार को बिहार सरकार की मदद से Manipur हिंसा में फंसे 120 से अधिक बिहारी स्टूडेंट्स बिहार की राजधानी Patna लौट चुके हैं। बता दें कि सभी स्टूडेंट विशेष विमान से आज सुबह 11 बजे Patna एयरपोर्ट पर पहुंचे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Manipur हिंसा में फंसे स्टूडेंट्स को लाने के लिए बिहार सरकार की ओर से एक विशेष विमान का प्रबंध किया गया था और साथ ही बिहार सरकार के द्वारा इन सभी स्टूडेंट्स को अपने खर्च पर वापस लाया गया है। मालूम हो कि Manipur में बिहार के कुल 300 स्टूडेंट्स फंसे हुए हैं। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि बिहार सरकार के द्वारा बाकी बचे स्टूडेंट्स को भी सही सलामत राज्य वापस ले आया जाएगा। Pax गेहूं की खरीदारी में गेहूं बेच रहे किसान नहीं दिखा रहे रुचि। बिहार में गेहूं बेच रहे किसानों के द्वारा Pax गेहूं की खरीदारी में रुचि नहीं दिखाई जा रही है, जिसका मुख्य कारण गेहूं का बाजार भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य से अधिक होना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के बाजार में जहां गेहूं दो हजार रुपए क्विंटल बेचा जा रहा है, तो वहीं न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हजार एक सौ पच्चीस रुपए निर्धारित किए गए हैं। ऐसे में किसानों के द्वारा Pax गेहूं की खरीदारी में रुचि नहीं दिखाई जा रही, जिस वजह से सहकारिता विभाग काफी टेंशन में है। मालूम हो कि अब परिस्थिति ऐसी हो गई है कि गेहूं की खरीदारी के दौर शुरू हुए 16 दिन हो गए हैं, लेकिन अब तक केवल 170 क्विंटल गेहूं की खरीदारी की गई है। सहकारिता विभाग की तमाम तेजी के बाद सिर्फ 17 समितियों के द्वारा ही गेहूं खरीदारी के लिए अपना प्रस्ताव दिया गया है, जिसमें 16 Pax व व्यापार मंडल शामिल हैं।
Patna में 150 करोड़ की लागत से बनेगा Unity Mall. उद्योग विभाग के द्वारा बिहार की राजधानी Patna में 150 करोड़ रुपए की लागत से बनाए जाने वाले Unity Mall के लिए स्थानीय हवाई अड्डे पर जमीन को चिन्हित कर लिया गया है। बता दें कि बनने वाले इस नए मॉल में वन जिला वन उत्पाद प्रदर्शित किया जाएगा, यानी कि अब आपको एक ही स्थान पर सभी जिलों के उत्पाद मिल सकेंगे। इसके साथ ही बिहार के उद्यमियों में प्रतिस्पर्धा की भावना पैदा हो सके, इसके लिए इस मॉल में भारत के विभिन्न जिलों के प्रमुख औद्योगिक और कृषि उत्पाद रखे जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मॉल के निर्माण की शुरुआत वर्ष 2024 तक किया जाना है। इस योजना के लिए केंद्र सरकार के द्वारा शत प्रतिशत फंडिंग करेगा। हालांकि फिलहाल इस योजना के तहत Unity Mall में इसको मार्केटिंग एक्सपर्ट भी नियुक्त किए जाएंगे, जो बुनकरों, उद्यमियों एवं विभिन्न उत्पादों को बाजार उपलब्ध कराने की दिशा में काम करेंगे। South actor Bellamkonda ने बिहार आने पर कहा ये बीते रविवार को बिहार की राजधानी Patna के सिटी सेंटर मॉल में साउथ के सुपरस्टार एक्टर Bellamkonda साई श्रीनिवास और बॉलीवुड की ड्रामा क्वीन अभिनेत्री नुसरत भरूचा अपनी आने वाली फिल्म छत्रपति के प्रमोशन के लिए पहुंची थी। इस दौरान उन्होंने अपने फिल्म और फिल्म में अपने किरदार के बारे में जानकारी दी। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि अगर भोजपुरी फिल्म के लिए उनके पास अच्छे कंटेंट आते हैं तो वह जरूर काम करेंगे। एक्टर Bellamkonda साई श्रीनिवास के द्वारा कहा गया कि उन्हें Patna के लोग बहुत अच्छे लगे हैं और उन्हें यहाँ प्यार भी बहुत मिला। वो बहुत जल्द ही दोबारा Patna आने की इच्छा रखते हैं और अपने प्रोजेक्ट को लेकर वह एक बार फिर से Patna आएंगे। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि उनकी ख्वाहिश है कि वे ऐश्वर्या राय के साथ एक फिल्म करें। मालूम हो कि उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अपने इस फिल्म के लिए उन्हें हिंदी सीखने में दो महीने का समय लगा और वे हर भाषा में फिल्म करना चाहते हैं। बस फिल्म की कंटेंट अच्छी होनी चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह फिल्म बारह मई को रिलीज होने वाली है। प्लास्टिक की कुर्सी देख भड़के मंत्री संजय झा। बीते दिन सोमवार को बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय झा अपने एक दिवसीय यात्रा के लिए दरभंगा पहुंचे। इस दौरान उन्होंने दरभंगा एयरपोर्ट के हो रहे विकास में देरी को लेकर केंद्र सरकार पर जमकर हमला करते हुए कहा कि जिस एयरपोर्ट को उड़ान योजना के तहत देश भर में सर्वोच्च स्थान मिला हो और जहां से बड़ी संख्या में लोग यात्रा करते हों, उस यात्रा पर अगर यात्रियों के बैठने के लिए प्लास्टिक की कुर्सी होगी तो इससे बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बातें क्या हो सकती है। पहले केंद्र सरकार कहती थी कि बिहार सरकार जमीन नहीं दे रही और जब बिहार सरकार के द्वारा जमीन दे दी गई है तो अभी तक टेंडर जारी नहीं किया गया है। आनंद मोहन की रिहाई को लेकर एससी की नोटिस पर Uma Devi ने कहा ये बिहार के बाहुबली और पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई को लेकर एक बार फिर मुश्किलें बढ़ गई हैं। बता दें कि बीते दिन आठ मई को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आनंद मोहन की रिहाई के खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई की गई, जिसमें कोर्ट के द्वारा इस मामले को लेकर बिहार सरकार को एक नोटिस जारी कर दिया गया है और दो हफ्ते में उसका जवाब मांगा गया है। इसको लेकर दिवंगत आईएएस अधिकारी जी कृष्णैया की पत्नी Uma Devi के द्वारा सीएम नीतीश कुमार को नसीहत दी गई है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बिहार सरकार और आनंद मोहन को नोटिस दिया गया है, यह अच्छी बात है। अगर बिहार सरकार आनंद मोहन की रिहाई का नोटिफिकेशन ले लेती है तो नीतीश कुमार जी के लिए अच्छा होगा और अगर ऐसा नहीं करते हैं तो इलेक्शन में उन्हें नुकसान होगा। इसके साथ ही उन्होंने बिहार सरकार को कोर्ट को यह भी बताना चाहिए कि कानून में बदलाव लाकर आनंद मोहन की प्रीमैच्योर रिहाई दिलाने के क्या जरूरत थी।
नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा का सीएम नीतीश पर हमला। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा विपक्षी एकता की चलाई जा रही मुहिम को लेकर नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा के द्वारा उन पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि जब इंसान की महत्वाकांक्षा और स्वार्थ चरम सीमा पर चला जाता है तो उसे अपने अलावा और कुछ नहीं दिखता और फिर वे अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए राज्य हित को पीछे छोड़ देते हैं। ऐसे में सीएम नीतीश भी अपनी महत्वाकांक्षा और स्वार्थ को पूरा करने के लिए बिहार को बर्बादी की तरफ धकेल रहे हैं और लालू यादव के पद चिन्हों पर चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनसे बिहार तो संभल नहीं रहा, देश क्या संभालेंगे। जिस तरह से वे राजनीति करते हैं उन्हें जनता कभी स्वीकार नहीं करेगी। उनका इकबाल बिहार की जनता के बीच खत्म हो चुका है। अब बस वह देश में घूम घूम कर अपनी विदाई यात्रा मना रहे हैं। ओडिशा के सीएम नवीन पटनायक से मिले नीतीश कुमार। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी विपक्षी पार्टियों को एक करने के मुहिम में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज यानी कि मंगलवार को बिहार की राजधानी Patna से भुवनेश्वर पहुंचे, जहां उन्होंने उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से मुलाकात की। बता दें कि इस मुलाकात की तस्वीर समाचार एजेंसी एएनआई के द्वारा जारी की गई है। इस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह और मंत्री संजय झा भी भुवनेश्वर पहुंचे हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस मुलाकात के दौरान दोनों नेताओं के बीच विपक्षी एकता को लेकर भी बातचीत की गई है और वही ऐसा अनुमान भी लगाया जा रहा है कि नीतीश कुमार नवीन पटनायक को Patna में होने वाले विपक्षी दलों की बैठक में शामिल होने के लिए आमंत्रण दे सकते हैं। IPL 2023 के बीच एमआई के तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर हुए बाहर। मुंबई इंडियंस को टूर्नामेंट के बीच में जोरदार झटका लगा है। तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर की फिटनेस चिंता खत्म नहीं हुई और इसलिए वो रिहैब के लिए अपने घर लौटेंगे। इस तरह जोफ्रा आर्चर से इस IPL से बाहर हो गए हैं। पांच बार के IPL चैंपियन मुंबई इंडियंस ने इंग्लिश ऑलराउंडर क्रिस जॉर्डन को जोफ्रा आर्चर के रिप्लेसमेंट के रूप में अपने साथ जोड़ा है। बता दें कि तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर के द्वारा सत्तासी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों में छियानवे विकेट चटकाए गए हैं। मुंबई इंडियंस ने क्रिस जॉर्डन को उनकी बेस प्राइस दो करोड़ रुपए में अपने साथ जोड़ा है। मुंबई इंडियंस ने आधिकारिक विज्ञप्ति में कहा, जोफ्रा आर्चर की रिकवरी और फिटनेस पर ईसीबी लगातार नजर रखे हुए है। तेज गेंदबाज अपने रिहैब पर ध्यान देने के लिए घर लौटेंगे। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, पी के पासवान, रवि कुमार राम, कुश कुमार यादव, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, उमेश ऋषिदेव, मुटुर रंगीला, पवन सिंह, जितेंद्र ठाकुर, नौशद अंसारी, पवन कुमार, के के सिंह, शंकर मुखिया। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार राज्य में बढ़ रहे आपराधिक घटनाओं पर रोक लगाने के लिए प्रशासन की ओर से क्या कदम उठाए जाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।